जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel e learning with Durgesh में। आज हम लोग CTET की एक महा महामैराथन सीरीज लेकर आए हैं, जहां पर हमारा एकमात्र उद्देश्य है कि पर्यावरण में बेहतर स्कोर करना, जहां पे पर्यावरण शिक्षण, हिंदी पर्यावरण शिक्षण, हिंदी शिक्षण और साथ ही साथ गणित शिक्षण, इन तीनों की एक महत्वपूर्ण सीरीज होगी आपके लिए। मतलब दस दस प्रश्नों की तीन बड़ी सीरीज होगी, माने दस गुणे तीस, माने दस गुणे तीस, माने तीस प्रश्न की सीरीज होगी जो पूरी तरह से शिक्षण शास्त्र पे होंगे। Previous year paper, previous year paper और साथ ही साथ नए प्रश्नों के साथ एक महत्वपूर्ण सीरीज आपके लिए E-Learning with Durgesh पर लाइव चलेगी। तो जो भी साथी E-Learning with Durgesh पर जुड़े हैं वे इस वीडियो को अंत तक बने रहेंगे, क्योंकि अगर आपको शिक्षण में बेहतर स्कोर करना है यह वीडियो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण साबित हो सकती है। चलिए बिना रुके आज हम क्लास की शुरुआत करते हैं। यहाँ पर हम आप देखेंगे कि एक छोटा सा प्रश्न आपके सामने आपको दिखाई दे रहा होगा। कह रहा है कि पर्यावरण अध्ययन शिक्षक के रूप में आप बच्चों को चिड़ियाघर ले जाने की योजना बनाते हैं। आप बच्चों को निम्नलिखित में से कौन सी गतिविधि करने की अनुमति नहीं देंगे। ये सब प्रीवियस ईयर पेपर के आधार पर तैयार किया गया है, जिसमें सबसे ज़्यादा जो आज का प्रश्न होगा वह CTET दो हज़ार ग्यारह के बेस पर होगा। किसके बेस पर होगा? CTET दो हज़ार ग्यारह प्राइमरी के पेपर के जो प्रश्न है पहले उनकी सीरीज हम आपके लिए लेकर आए हैं। तो जो भी साथी लर्निंग विद दुर्गेश पर लाइव जुड़े हुए हैं, जल्दी जल्दी प्रश्नों के जवाब दें। और सबसे बड़ी चीज़ें तो ये है कि आपको प्रश्न के जवाब देने के साथ साथ आपको एक बात का याद रखना होगा, कौन सा प्रश्न क्यों सही है, इस बात को भी हमें ख्याल रखना होगा। तो भैया जी जो लोग जुड़े हैं फटाफट पहला काम वीडियो को शेयर कर दें, ठीक है। आइए हम इस पर बात करते हैं सभी लोग। देखिए यहाँ पर क्या है कि चिड़ियाघर में उन्हें देखने, उनका चित्र बनाने के लिए उनकी ड्राइंग कॉपी साथ ले जाना। देखिए यहाँ पे कह रहा है कि जब भ्रमण विधि पर जाते हैं, जब भी ध्यान से मेरी सुनिएगा, व्याख्या जरूरी है। जब भी बच्चों को हम भ्रमण विधि पर लेके जाते हैं किसी भी प्राथमिक विद्यालय के बच्चों को, तो वहाँ पे बच्चे ड्राइंग कॉपी साथ ले जा सकते हैं, ये कुछ हद तक सही है। लेकिन ये क्या है, वो ड्राइंग कॉपी साथ ले जाएंगे ताकि जो चीज़ें पढ़ें, जो एक्टिविटी वो करें, वो एक्टिविटी क्या कर सके, वो घर आके दोहरा सके। इसीलिए करके सीखो के साथ साथ भ्रमण विधि पर्यावरण की एक महत्वपूर्ण शिक्षण विधि है। अगला, चिड़ियाघर में जिन जानवरों को देखेंगे उनकी फोटो एकत्रित करना, ये भी करना है। चिड़ियाघर के विभिन्न जानवर जैसा भोजन खाते हैं यह पता लगाना कि लोग भोजन कैसा खाते हैं, उनको भोजन किस तरह की पसंद है, इस बात का भी पता लगाना, यह भी पहली प्राथमिकता होगी। दूसरा हम आगे बढ़ेंगे, चिड़ियाघर के जानवरों के लिए बहुत सारी खाने की सामग्री ले जाना। देखिए यह सामग्री नहीं ले जाएंगे कि बच्चे, हो सकता है कि चिड़ियाघर में पहुंचने के बाद अलग अलग तरह की चीज़ें जानवरों के सामने रखे जो उनको ना पसंद हो और जानवर खाने के बाद बीमार पड़ जाएं। इसलिए इस बात का यहाँ पे खासा ख्याल रखा गया है कि चिड़ियाघर के जानवर बच्चों के लिए बहुत सारे खाने सामग्री ले जाएंगे, यही उनको नहीं करना है। माने इस प्रश्न का जो उपयुक्त विकल्प होगा ए, अर्थात ए इसका राइट आंसर होगा। तो जितने लोग इस वीडियो को लाइव देख रहे थे, मुझे लग रहा है सभी के प्रश्न के जवाब सही थे, किसी के भी प्रश्न के जवाब यहाँ पर गलत नहीं हुए। हम आगे बढ़ रहे हैं अगले प्रश्न बैंक की तरफ, लेकिन जो साथी लर्निंग विद दुर्गेश पे जुड़े, सबसे पहला काम इस वीडियो को अपने सभी साथी मित्रों को शेयर जरूर कर देंगे। ये क्लासेज E-Learning with Durgesh पर आपकी लाइव चल रही है। अगला प्रश्न आपके बीच है, शायद आपको दिखाई दे रहा होगा। यहाँ पर यह प्रश्न जो कह रहा है कि बीज अंकुरण की अवधारणा को इस तरह से सबसे बेहतर तरीके से पढ़ाया जा सकता है। अगर एक प्राथमिक विद्यालय के आप टीचर हैं तो आप हमें ये कमेंट करके बताएं कि कैसे आप बीज अंकुरण की जो अवधारणा है उसे आप किस आधार पर एक बेहतर तरीके से पढ़ा सकते हैं। जरा फटाफट सभी लोग कमेंट करें और कमेंट करके दिए गए प्रश्न का जवाब दें। सभी लोग लाइव जो है फटाफट कमेंट करें, सभी लोग फटाफट कमेंट करें, क्योंकि ये तीन विषयों की सीरीज है जो आपके लिए E-Learning with Durgesh पर लाइव चल रही है। तो उम्मीद करते हैं इसका जवाब आप लोग जरूर देंगे। सभी लोग देखिए कमेंट करके जवाब जरूर देना चाहिए आपको, क्योंकि इससे दो बातें हैं। पहली चीज़ तो हमारा ये आपका ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा कि प्रश्न के जो आ, उत्तर होते हैं उन्हें किस आधार पर सही करना है। तो चलिए बिना देरी के हम आप प्रश्न को बताइए। तो लगभग जितने लोग इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं सभी लोगों ने अपने उत्तर तो दे दिए हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिएगा, बोर्ड पर चित्र बनाते हुए अंकुरण के चरणों को प्रदर्शित करना, बोर्ड पर चित्र बनाते हुए अंकुरण के चरण को बताना। यहाँ पे यह विधि आगमन विधि के अनुरूप नहीं है, इसलिए ऐसा नहीं होगा। ठीक, यहाँ पर यह आगमन विधि के अनुकूल नहीं है। फिर दूसरा, कक्षा में अंकुरित बीजों को दिखाना और अंकुरण की प्रक्रिया को स्पष्ट करना। अंकुरण अंकुरित बीज को दिखाना, अंकुरण की प्रक्रिया को स्पष्ट करना, यह भी यहाँ पे सही हो सकता है। ठीक, आगे बढ़ रहे हैं। देखिए यहाँ पे अंकुरित बीजों की फोटो दिखाना, ये भी यहाँ पे सही है। बीज बोने, अंकुरण के विभिन्न चरणों का अवलोकन करने और उनके चित्र बनाने, गतिविधियों को बच्चों को निष्पादित करने के लिए कहना। यहाँ पर सबसे बेहतर तरीका पूछा है, तो यहाँ पर जो सबसे बेहतर तरीका है वह आपके आधार पर क्या होना चाहिए। जो लोग E-Learning with Durgesh पर लाइव क्लास में जुड़े हैं, तीन विषयों की पेडागॉजी माने तीन विषयों के शिक्षण शास्त्र की क्लास में लाइव जुड़े हुए हैं, वे सभी लोग ध्यान से देखें। यहाँ पे जो सबसे बड़ी प्रक्रिया है वो ये है कि बोर्ड पर चित्र दिखाना, अनुकरण के चरणों को प्रदर्शित करना। ये आपको यहाँ से लेकर अगर इस प्रश्न को देखा जाए तो यहाँ से लेकर यहाँ तक मिल जाता है विकल्प चार। अंकुरित बीजों की फोटो दिखाना माने यहाँ पे जब विभिन्न चरणों का अवलोकन करने के लिए कहना, उनका चित्र बनाने, गतिविधि बच्चों को निष्पादित करना, मतलब यहाँ पर जो विकल्प ए है वह इसका सबसे सही उत्तर होगा। सीटेट में एक बात कही जाती है कि जो विकल्प ज़्यादा बड़ा हो प्रायः उसके उत्तर सही होते हैं, या उपरोक्त सभी जो होते हैं वह भी प्रायः सही होते हैं। इसलिए इस प्रश्न का जो विकल्प होगा ए इसका राइट आंसर होगा। मैं आगे बढ़ रहा हूँ थोड़ा तेजी से, मुझे देखिए E-Learning with Durgesh class ये जौनपुर से ऑनलाइन चलती है। इस मोबाइल नंबर पर व्हाट्सएप करके ऑनलाइन क्लास नोट संबंधी जानकारी ले सकते हैं। ये मेरा व्यक्तिगत नंबर है, किसी जरूरत पे ही मुझे कॉल या मैसेज करें। मैं आगे बढ़ रहा हूँ अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपके सामने शायद आपको दिख रहा होगा कि मीरा और दिव्या, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा आप लोग, मीरा और दिव्या छोटी लड़कियां हैं। मीरा को समोसे, कटलेट और डबल रोटी खाना पसंद है, जबकि दिव्या ऐसा भोजन पसंद करती है जिसमें लौह तत्व की कमी हो। मीरा और दिव्या को निम्नलिखित में से बीमारियों में से कौन सी बीमारी है? जो इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं वे सभी फटाफट कमेंट करें और कमेंट करके जवाब दें। सभी लोग साथी जो लोग लाइव देख रहे हैं, एकदम हलवा प्रश्न है, सभी को इस प्रश्न का जवाब देना चाहिए। जो लोग इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं सभी लोग फटाफट शेयर कर दें।
भैया शेयर कर दीजिए, जितने लोगों के पास पहुंच सके उतने लोगों तक पहुंचाइए, इतना तो कर सकते हैं आप लोग। चलिए आप नहीं पहुंचाते, हम पहुंचाते हैं। देखिए जैसे समोसे लोग खाते हैं, कटलेट जब खाते हैं, डबल रोटी खाते हैं, तो उनको इस सब चीज़ों से क्या होता है, मोटापा खतरा ज़्यादा होता है। माने यहाँ पे क्या होगा, इनसे क्या होगा, उन्हें मोटापा होगा। क्या होगा, उन्हें मोटापा होगा। लेकिन लौह तत्व की कमी से एनीमिया नामक रोग होती है। कौन सी रोग? एनीमिया नामक रोग होती है। आयरन की कमी से एनीमिया नामक रोग होती है। ठीक है, अब यहाँ पर आपका जो प्रश्न होगा, स्कर्वी ये किस विटामिन कमी से, जरा कमेंट करके बताएं। स्कर्वी विटामिन सी, ऐसा है नहीं। रतौंधी विटामिन ए, विटामिन सी। तो यहाँ पर एक ही प्रश्न का विकल्प जो बचा वो क्या है, वह है चौथा। मैंने जितने लोगों ने इस प्रश्न का उत्तर डी बताया था उन सभी के जवाब पूरी तरीके से सही हैं। मैं आगे बढ़ रहा हूं अगले प्रश्न की तरफ। चलिए अगला प्रश्न आपके सामने है, शायद आपको दिख रहा होगा। ये प्रश्न है, कह रहा है कि बच्चों को विभिन्न प्रकार के ईंधनों से परिचित कराने के लिए एक शिक्षक को क्या करना चाहिए। सभी लोग फटाफट कमेंट करें। अगर CTET में, अगर आप प्राथमिक में अगर आप बेहतर स्कोर करना चाहते हैं तो NCERT सीरीज को एक बार आप अच्छी तरह से पढ़ लीजिए, क्योंकि अगर आपने पेड क्लास में जुड़े होंगे तो आप सभी को इस तरह के प्रश्न मिलेंगे। क्लास खत्म होने के बाद इसकी जो पीडीएफ है वो हमारे टेलीग्राम पे मिलेगी, जहां पे आप durgeshsir सर्च करके E-Learning with Durgesh से जुड़ सकते हैं। तो क्लास की पीडीएफ के लिए आप लोग E-Learning with Durgesh पर जुड़े रहिएगा। तो जल्दी से फटाफट कमेंट करके बताएं आप लोग क्या होगा दिए गए प्रश्न का उत्तर। देखिए यहाँ पर बच्चों को विभिन्न प्रकार के ईंधन से परिचित कराने के लिए क्या करें, थोड़ा सा तेजी से बताइए क्योंकि प्रश्न की संख्या ज़्यादा है और सीटेट में व्याख्या ज़्यादा करनी है, अगली क्लास की भी टाइमिंग हो जाएगी भी। यहाँ पर हम देखेंगे कि बच्चों को क्या करेंगे, कुछ ईंधन के नमूने दिखाए जा सकते हैं। यहाँ पे मैंने एक तरीका बताया था कि जब सीटेट का जो विकल्प ज़्यादा बड़ा दिखे वो साठ परसेंट सही होता है, जो विकल्प ज़्यादा बड़ा हो वो साठ परसेंट प्राय सही होता है। तो यहाँ पर एक ही फिल्म आपको सॉरी एक ही तो आपको ज़्यादा बड़ा दिख रहा है, वो ये दिख रहा है लघु फिल्म बच्चों को दिखाएं। ये NCERT में एक अच्छा पाँच में है। साथ खाना पकाने के लिए इस्तेमाल होने वाले संभावित ईंधनों के प्रकार पर बच्चों के साथ चर्चा कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर दिए गए प्रश्न का उत्तर क्या होगा, दूसरा या बीस का राइट आंसर होगा। मैंने एक तरीका आपको ट्रिक बताया है कि आपको बस एक बात याद रखना है कि जो बड़ा उत्तर होता है प्राय वो सही होता है। ठीक है, अब जितने लोग वीडियो को लाइव देख रहे हैं सभी लोग से अनुरोध है कि वीडियो को लाइक करने के बाद अपने सभी साथी मित्रों को शेयर कर दे। विद्या माइक का समय सभी लोग वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दें। मैं आगे बढ़ रहा हूँ अगले प्रश्न की तरफ, क्योंकि प्रश्न आज आपके तीन विषयों को पढ़ना है। पहले पर्यावरण पढ़ेंगे, फिर गणित शिक्षण पढ़ेंगे, फिर हिंदी शिक्षण पढ़ेंगे। इस सभी प्रश्नों की सीरीज को पढ़ना है हम आपके साथ। मानचित्र पढ़ाने के लिए आवश्यक कौशल कौन सा है, सभी लोग फटाफट कमेंट करें। कमेंट करके E-Learning with Durgesh पर जुड़े रह सकते हैं। सभी लोग फटाफट कमेंट करें। जो लोग इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं सभी लोग फटाफट कमेंट करें और कमेंट करके आप E-Learning with Durgesh पर सीधे जुड़ सकते हैं लाइव एकदम।
चलिए यहाँ पर हम आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर हम देखेंगे मानचित्र पढ़ने के लिए आवश्यक कौशल में क्या शामिल है। तो मैं एक लाइन में आपको ज़्यादा समय नहीं लूँगा। देखिए, मानचित्र बच्चों को पढ़ाने के लिए अभिव्यक्ति अभिव्यक्त्यात्मक योग्यता की बाहर निकालना ये नहीं होगा। यहाँ पर एक लाइन में आप लोग याद रखिएगा, यहाँ पे स्थान, दूरी और दिशा, स्थान, दूरी, दशा के सापेक्ष स्थिति को समझने की योग्यता। मतलब जब तक बच्चों को ये चीज़ें नहीं पता है, कितना भी बेहतर आप अध्यापक क्यों ना हो, बच्चों को नहीं सिखा पाएंगे, क्योंकि ये प्राथमिक विद्यालय की बात करता है। और याद रखिएगा, जैसे हमें ये बताना है ये क्या है, ये मैप है, यहाँ पे ईस्ट है, ये वेस्ट है, ये नॉर्थ है, ये साउथ है, तो हम बच्चों को कब बता पाएंगे? जब तक इन तथ्यों को हम पूरी तरीके से व्याख्यात्मक तरीके से उनके सामने रखेंगे, तभी हम इसे बेहतर कर पाएंगे। और इसलिए यहाँ पर स्थान, दूरी, जैसे हमें भारत का मैप बताना है तो यहाँ पर हमें इन बातों के याद दूरी कितनी है, स्थान कौन सा है, दिशा कौन सा है, इन तीन चीज़ों का ज्ञान होना सबसे ज़्यादा जरूरी है। ठीक है विकास जी, आप उसके लिए six three zero six three double four three six seven पर व्हाट्सएप करके सारी जानकारी इकट्ठा कर सकते हैं ऑनलाइन क्लास के संबंध में। सभी क्लास की टाइमिंग टेलीग्राम पे आपको उपलब्ध होगी। आज के लिए दिक्कत है, कल से आपको नई समय सारणी मिल जाएगी। कल से सीटेट की क्लासेस ज़्यादा बेहतर चलेंगी, सीटेट और सुपर टेट। यहाँ पर देखिएगा, अगला प्रश्न आपके बीच है, डिस्प्ले पे दिखाई दे रहा होगा। पर्यावरण अध्ययन की कक्षा में बच्चों के व्यक्तिगत अनुभव को महत्व देना शिक्षक को लाभ पहुंचाता है। सभी लोग फटाफट कमेंट करें, कमेंट करके लेने पे दुर्गेश पर जवाब दें। कल की जो टाइमिंग होगी, कल साढ़े छः बजे से यह क्लास चलेगी E-Learning with Durgesh पर, और साढ़े आठ बजे से सीडीपी कल चलेगी। थोड़ा कल के समय चेंज हो जाएगी, कल कल से ncert स्पेशल चलेगी, तो कल से ncert स्पेशल की सीरीज साढ़े छः बजे मेरी तीन चलेगी, जहां पर आपका ईवीएस, मैथ, हिंदी तीनों एक साथ होगा, और साढ़े आठ बजे सीडीपी होगी। ये क्लासेस डेली चलेंगी, और साढ़े नौ बजे के तो आप पता ही है। आगे बढ़ रहे हैं मैं अगले इस प्रश्न को जरा फटाफट आप लोग कमेंट करके जवाब दें, इसका उत्तर क्या होगा। देखिए, पर्यावरण के अध्ययन की कक्षा में बच्चों के व्यक्तिगत अनुभव को महत्व देना शिक्षक को क्या लाभ पहुंचाता है? आप जल्दी से कमेंट करें, बताएं, क्योंकि हमें तीन विषय को पढ़ना है। यहाँ पर हमें आपको यह जानना है कि पर्यावरण अध्ययन की कक्षा में बच्चों को व्यक्तिगत अनुभव को महत्व देना शिक्षक को कैसा लाभ पहुंचाता है। भैया जी यहाँ पर क्या है, विषय बच्चों के अनुभव संसार से जोड़ने और विचार विमर्श सीखने को बढ़ावा देता है, ये कुछ हद तक सही है। उनकी ऊर्जा बचाने में, क्योंकि बच्चे बातचीत करना पसंद करते हैं। दूसरा, बच्चों के विशिष्ट अनुभव को जानना, ये तो गलत हो गया। बच्चों की भाषा संप्रेषण कुशलता को सुधारने और परामर्शित करने में, देखिए यह भी नहीं है, क्योंकि यहाँ पे प्रश्न में साफ साफ कहा गया है कि पर्यावरण, यहाँ पे बात को थोड़ा समझिएगा कि पर्यावरण अध्ययन की कक्षा में बच्चों के व्यक्तिगत अनुभव को महत्व देना शिक्षक को लाभ पहुंचाता है। व्यक्तिगत अनुभव, तो व्यक्तिगत अनुभव हम देखेंगे कि उनकी ऊर्जा बचाने में, क्योंकि बच्चे बातचीत करना बहुत पसंद करते हैं। जैसे उनसे बातचीत किया जाए या पूछा जाए, अच्छा बेटा क्या खा कर आए हो, अच्छा पापा कैसे हैं, मम्मी कैसे हैं, कहाँ गए थे, ठीक है ठीक है। तो Six three zero six three double four three six seven, screenshot कर लीजिए, ठीक है। तो इन चीज़ों पर बच्चे क्या करते हैं, सबसे ज़्यादा ध्यान आकर्षित करते हैं। इसलिए यहाँ पे दिए गए प्रश्न का जो उत्तर होगा वह आपका दूसरा या विकल्प बीस का राइट आंसर होगा, ठीक है। तो आप लोग जितने लोग लर्निंग विद दुर्गेश पर लाइव देख रहे हैं तो इसके बारे में आप लोग पूरी तरह से जानते रहिएगा। यहाँ पे इसका उत्तर क्या होगा, दूसरा इसका राइट आंसर होगा। कल से साइंस की क्लासेस चलेंगी, मतलब कल से का एक तारीख से मंडे से साइंस की क्लासेस चलेंगी और वहाँ पर जूनियर की और प्राइमरी दोनों classes E learning with Durgesh पर शाम के टाइम लाइव रहेंगी। मैं आगे बढ़ रहा हूँ अगले प्रश्न की तरफ, थोड़ा सा हम लोग पढ़ लेते हैं, बाद में बातें करेंगे, पहले हम पढ़ लेंगे, लास्ट में आपके प्रश्न के जवाब देंगे। देखिए यहाँ पर प्रश्न है, यह देखा गया है कि पाचन क्रिया बाहर की अपेक्षा आमाशय के अंदर अधिक तेजी से होती है। यह प्रश्न आपको कहाँ मिलेगा? यह ncert कक्षा पाँच में मिलेगा, ncert क्लास फिफ्थ में मिलेगी। किसमें? डॉक्टर बोमोट। यहाँ पे किसमें मिलेगी? डॉक्टर बोमोट नामक एक अध्याय है, वहां पर है, ठीक है। तो डॉक्टर बोमोट नामक अध्याय है, उसी अध्याय में मिलेगी। एक प्रश्न में ऊपर जाता हूँ, विभोर जी लगातार मेरी क्लास में लाइव रहते हैं, उनका ये सवाल है कि यह क्यों नहीं होगा, बच्चों को उनके अनुभव संसार से जोड़ने के लिए विमर्श को सीखने बढ़ावा देना, यह एन सी एफ दो हज़ार पाँच में कहा गया। कहाँ कहा गया है? यह एन सी एफ दो हज़ार पाँच में कहा गया है, उनके व्यक्तिगत अनुभव में नहीं, ठीक है। तो प्रश्न को थोड़ा सा हमें ध्यान से पढ़ना पड़ता है, अगर आप ncert पूरा पढ़े होंगे, क्योंकि मैं ncert पढ़ाता हूँ, ncert को फोर्स करता हूँ, ठीक है। यहाँ पर आप ध्यान से देखिएगा, यहाँ पर देखिए कि डॉक्टर बोमोट के बारे में बताया गया, आपने देखा होगा ncert में, क्योंकि मैं जो बता रहा हूँ पूरा ncert में सीरीज में पढ़ा हुआ है, ठीक है। तो इसका उत्तर क्या होगा, यहाँ पे देखिएगा, पाचक रस आमाशय के बाहर रखते हैं तो निष्क्रिय हो जाता है? जी नहीं, क्योंकि देखा होगा डॉक्टर बोमोट ने जो पाचक रस को निकाला और क्या किया, वहां पर एक ग्लास में मछली के कुछ टुकड़े डाले और कुछ घंटे बाद टुकड़े पिघल जाते हैं, मतलब ये गलत है। फिर कह रहा है आमाशय के अंदर भोजन की उपस्थिति में पाचक रस बहुत ज़्यादा होता है? जी नहीं, ऐसा नहीं है, कुछ बूंदें ही पूरे मछली को क्या करती है, पिघला देती हैं। फिर कह रहा है पाचक रस आमाशय के अंदर अम्लीय होते हैं जबकि बाहर क्षारीय होते हैं। जी नहीं, ऐसा नहीं है। अब मैंने एक ट्रिक बताया था, जिस प्रश्न का उत्तर आपको नहीं आए, सीटेट में माइनस मार्किंग नहीं होता, तो प्रायः जिसका उत्तर बड़ा होता है वो सही होता है। ये ट्रिक मैंने आपको बताया, ये ट्रिक आप सीटेट में यूज करिएगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए, आमाशय के अंदर भोजन का मंथन होता रहता है जिससे उसकी सतह का क्षेत्रफल बढ़ जाता है और एंजाइम की क्रिया तेज होती है। इसलिए इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा, विकल्प दो या विकल्प बी राइट आंसर होगा। तो भैया आप लोग से निवेदन है कि जितने लोग इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं सभी लोग वीडियो को शेयर कर दें। शेयर करने का पैसा नहीं लगेगा, लेकिन मेरी मेहनत का लोगों तक पहुंच जाएगा। ये क्लासेस प्रतिदिन कल से साढ़े छह बजे से मिलेंगी E-Learning with Durgesh पर लाइव, ठीक है, चाहे हमारे फेसबुक पेज हो चाहे यूट्यूब हो। तो मैंने एक ट्रिक बताया है कि ट्रिक याद रखिएगा, ये सभी जहां पे आ जाए, ये सभी वो भी सीटेट में अस्सी परसेंट सही होता है, और जहां पे सबसे बड़ा उत्तर होता है वो साठ परसेंट सही है। वो कब यूज करिएगा, जब प्रश्न का उत्तर आपको ना पता हो तो प्रश्न छोड़ने से बेहतर है उसका विकल्प करना, क्योंकि माइनस मार्किंग नहीं होता। मैं आगे बढ़ रहा हूं अगले प्रश्न की तरफ।
अगला प्रश्न आपके बीच है, शायद आपको दिखाई दे रहा होगा। अगला प्रश्न ये कहता है कि निम्नलिखित में से कथनों में कौन सा प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन पढ़ाने का उद्देश्य नहीं है। यहाँ पे प्रश्न में नहीं है शब्द का प्रयोग किया है, याद रखिएगा, माने तीन है और एक नहीं है। ठीक है, क्या कहा है इसमें, कौन सा उद्देश्य नहीं है, माने तीन है और एक नहीं है, और आपको यही बताना है कि कौन सा उद्देश्य नहीं है। तो भैया जी अगर आप लोग सिलेक्शन के लिए पढ़ रहे तो इतनी मेहनत करिए, वीडियो को शेयर तो कर सकते हैं यार। अभी तक बताइए जितने लोग लाइव उतने लोग लाइक नहीं किया है। अभी कहेंगे विद्या माई कसम है सभी लोग वीडियो को लाइक करें तो सब लोग तुरंत लाइक और शेयर कर देते हैं। आइए इस प्रश्न पर भी हम आपसे बात करते हैं। देखिए बच्चों को खोजने की क्रिया में मैं एक ट्रिक आपको बता रहा हूं, जहां पर शब्दावली और परिभाषा आ जाए याद करने के लिए तो याद रखिएगा वह विकल्प गलत वही सही होगा। मतलब एनसीएफ दो हज़ार पाँच, देखिए एनसीएफ कह रहा है, ये कहाँ है, ये आपको मिलेगा एनसीएफ दो हज़ार पाँच के। अगर आपने ncert पढ़ी होगी, ncert एनसीएफ दो हज़ार पाँच कहता है बच्चों को शब्दावली परिभाषा इनसे दूर रखना है। जहां पर यह आ जाए यकीनन मानिएगा वह प्रश्न के आपको यह देखना है कि यह उद्देश्य नहीं है। बच्चों को परिभाषा नहीं रटाना है, बच्चों को याद नहीं करवाना है, बच्चों को कंठस्थ नहीं करवाना है, बच्चों के ऊपर बोझ नहीं डालना है, यह बात आप जानते रहिएगा। यहीं पर अगर देता कोठारी आयोग भी एनसीएफ दो हज़ार पाँच के अंदर कहते हैं कि बच्चों के ऊपर है, जो बच्चे होते हैं, जो प्राथमिक विद्यालय के बच्चे हैं, उन बच्चों पर हमें बोझ नहीं डालना किसी प्रकार का, ठीक है, और उनके बस्ता का बोझ कम करना, उनके बाहर की दुनिया से जोड़कर पढ़ाना है, ठीक। इसलिए इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा, ए इसका राइट आंसर होगा। अब मैं तीन विकल्पों को भी यहाँ पे व्याख्या कर दूं। क्या है, बच्चों को खोजने क्रिया में लगाना, बच्चों को खोजने क्रिया में लगाना, उनके व्यवहारिक क्रियाएं करवाना, संज्ञानात्मक और मन संचालक कौशलों को विकास में सहायक होती है, सही बात है। प्राकृतिक और सामाजिक वातावरण में उत्सुकता जगाना, जैसे वर्षा क्यों होती है, अच्छा बताओ बेटा बारिश क्यों होती है, अच्छा बेटा पत्थर ऊपर फेंकते नीचे क्यों आता है, इन बच्चों पर, इन सभी पर हमें क्या करना, बच्चों की उत्सुकता जगाना है। फिर जीवन और पर्यावरण में से सरोकार रखने वाले मूल्यों को आत्मसात करना, तो ये भी बच्चों को कराना है। इसलिए यहाँ पर गलत पूछा है तो एक गलत है और जो गलत है वही सही है, ए इसका राइट आंसर है। मैं आगे बढ़ रहा हूँ अगले प्रश्न की तरफ, चाहे तो स्क्रीनशॉट कर लें। प्रश्न से ज़्यादा बहुमूल्य आपकी व्याख्या होती है और आप या, याद रखिएगा शिक्षक भर्ती की online online batch e learning with Durgesh पर चल रही है। अगर आप ज्वाइन करना चाहें E-Learning with Durgesh पर ज्वाइन कर सकते हैं। चार हज़ार पदों के लिए पचास परसेंट डिस्काउंट चल रही है, घर बैठे ऑनलाइन क्लास ज्वाइन कर सकते हैं। ये क्लासेज जौनपुर के सिराजे हिंद से चलती हैं, ठीक है। अगर आप जौनपुर से हैं तो E-Learning with Durgesh में आप सभी का स्वागत है। अगला प्रश्न आपके बीच है और यह प्रश्न काफी यूनिक प्रश्न है जो कई बार परीक्षा में आपको देखने को मिला है। यह भी ncert कक्षा चार में है। ये मैंने पूरी ncert रट्टा मार दी, इसलिए आप लोग कहते हैं कि सर को कैसे पता हो जाता है कि, कि कैसे ये किस बुक में है। ये ncert क्लास फोर्थ में है।
ठीक है, अब यहाँ पर हम देखेंगे ऑनलाइन लेखपाल के एडमिशन इसमें क्लोज है, जब वैकेंसी नज़दीक होगी तब होगी। भैंस की पीठ पर अक्सर बगुला इग्रेट पक्षी बैठा दिखाई देता है, ऐसा क्यों होता है? भैया एकदम हलवा प्रश्न है, फटाफट कमेंट करके जवाब दीजिएगा। देखते हैं कौन ऐसा है जो सबसे पहले दिए गए प्रश्न का जवाब देता है। फटाफट जितना जल्दी हो सके आप उतना जल्दी प्रश्न का जवाब दे। सभी लोग फटाफट कमेंट करें। E-Learning with Durgesh, मैं दुर्गेश जायसवाल, E-Learning with. देखिए टेलीग्राम पे इसकी पीडीएफ तुरंत मिल जाएगी आज क्लास खत्म होने के बाद। उसके लिए आप durgeshsir सर्च करिए बिना स्पेस के, E-Learning with Durgesh पे जुड़िए। प्रतिदिन तीस प्रश्नों की सीरीज, तीन विषयों की शिक्षण होगी। देखिए यहाँ पर एकदम हलवा सभी के उत्तर सही है कि भैया उड़ने के बाद थोड़ा आराम करना नहीं, भैंस की पीठ पर बैठकर गाना गाना नहीं, गाना कौन गाएगा, घास में पाया जाने वाले कीट को खाता है, जी नहीं, भैंस की पीठ पर जो परजीवी कीट होता है उसे बगुला खाता है। ये ncert कक्षा चार में दिया गया है। अगर आपने ncert कक्षा चार को पूरा पढ़ा होगा यकीनन आप इस प्रश्न का उत्तर आराम से दे लेंगे। और ये पर्यावरण की सीरीज की एक महत्वपूर्ण प्रश्न है जो कक्षा चार के ncert में है। मैं आगे बढ़ रहा हूं अगले प्रश्न की तरफ। गलती मत करिएगा आप लोग, यहां गलती कर दीजिएगा, परीक्षा हाल में मत करिएगा। यह ncert कक्षा पांच में है, यह ncert कक्षा पांच में है, जहां पर पाठ का नाम है यात्रा। पाठ का नाम है यात्रा। यात्रा में इसका जिक्र किया गया है, क्या है आइए देखते हैं। देखिए पर्यावरण अध्ययन की पाठ्यपुस्तक में रेलवे टिकट का जिक्र किया गया है और एक नमूना दिखाया गया। क्यों भैया जी फटाफट कमेंट करिए। और ये कक्षा पांच के ncert के यात्रा नामक अध्याय में है। और यात्रा क्या है, यह थीम भी है। यात्रा क्या है, यह पर्यावरण की थीम भी है। जी अगर आपने थीम याद किया होगा तो आपको थीम भी होगा। बताइए फटाफट कमेंट करके। मैंने एक तरीका, एक ट्रिक बताया था, जिस प्रश्न का उत्तर आपको सीटेट में ना आए, जिसका उत्तर बड़ा दिखे उस पर ठोक दीजिएगा ताला, उस पर क्या कर दीजिएगा, उस पर ताला लगा दीजिएगा। और जैसे ही आप ताला लगाएंगे वो प्रश्न आपका सही हो जाएगा। अब देखिए वो ट्रिक, जैसे मुझे प्रश्न नहीं आता तो सबसे बड़ा विकल्प किसका है, पता चला विकल्प दो का है। आइए विकल्प दो को पढ़ते हैं। बच्चों को वास्तविक जानकारी से अंतःक्रिया करने का अवसर देता है। उनकी जो वास्तविक जानकारी थी, यात्रा कैसे करते हैं, बस में कैसे बैठते हैं, ट्रेन में कैसे बैठते हैं, इनकी अंतःक्रिया करने का अवसर देता है। फिर अगला, साथ ही अवलोकन की कुशलता का विकास करता है। उनके अंदर जो अवलोकन करने के गुण होते हैं इसका भी विकास बच्चों के अंदर होता है और कुशलता का भी विकास होता है। मैंने एक ट्रिक बताया था कि आपको यह बात याद रखना है, जिस प्रश्न को सीटेट में आपको नया आए उस प्रश्न को एक काम करना है कि आपको वहां पर एक छोटा सा तरीका यूज करना है, क्या कि आपको बड़े विकल्प का चयन करना है। तो इतना आप लोगों को समझ में आ गया। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं। अभी तक ईवीएस के दस प्रश्न खत्म हो चुके हैं। अब हम पढ़ने जा रहे हैं अगला मैथ की पेडागोगी। तो कितने लोग तैयार हैं मैथ की pedagogy के लिए कितने लोग तैयार हैं? फटाफट कमेंट करके बताइए लर्निंग विद दुर्गेश पर। सभी लोग वीडियो को, जितने लोग लाइव हैं, एक बार वीडियो को लाइक करने के बाद शेयर कर दे। जितने लोग इस वीडियो को लाइक कर रहे हैं, शेयर कर रहे हैं, मैं ईश्वर से प्रार्थना करता हूं भगवान करे वो सीटेट ही ना क्वालिफाई हो, बल्कि जल्दी से वो सहायक अध्यापक जरूर बने। आगे बढ़ रहे हैं अगले प्रश्न। अगला है E-Learning with Durgesh पर। अब हम लोग हिंदी की पेडागॉगी की तरफ बढ़ेंगे। किस विषय की? हिंदी की पेडागॉगी की तरफ बढ़ेंगे। और यहाँ पे दस प्रश्न यहाँ पर हिंदी पेडागॉगी की होगी, जो किस पर होगी? NCERT पैटर्न पर होगी। कहाँ पर होगी? NCERT पैटर्न पर होगी। तो भैया जी, जो लोग इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं, बिना किसी गलती के, बिना किसी समस्या के, आप यहाँ पर इन प्रश्नों को उत्तर देना शुरू करिएगा। मेरी आपसे एक निवेदन है खाली कि वीडियो को शेयर जरूर करिएगा, पैसा आपका नहीं लगेगा, लेकिन लोगों तक मेरी मेहनत पहुंच जाएगी, बस उसी का आपका धन्यवाद होगा। ठीक है, चलिए अब हम इसको जूम करते हैं ताकि यह प्रश्न आपको एकदम साफ दिखे। चलिए फटाफट कमेंट करिए और बताइए कि पाठ में दिए गए चित्र का उद्देश्य क्या होगा। पेट क्लास में मैंने चित्र एक अध्याय पढ़ाया था हिंदी शिक्षण शास्त्र में, तो जरा सा फटाफट कमेंट करिए कि जो लोग लाइव देख रहे हैं बताइए, दस सेकंड आपके पास, इसका उत्तर क्या होगा, फटाफट कमेंट करिए।
पानी पानी पानी।
सभी लोग फटाफट जवाब दें जो लोग इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं। देखिए आइए मैं इस प्रश्न को बताता हूं ध्यान से, बहुत ही सही जवाब है। वास्तव में आप लोग मेहनती लड़के, मुझे लग रहा है इस बार आप लोग का सीटेट क्लियर हो जाएगा। जितने लोग लाइव देख रहे हैं सबका सीटेट क्लियर हो जाएगा, क्योंकि सभी ने सही उत्तर दिया है। देखिए, पाठ्यपुस्तक चित्र को प्रचलन बनाती, जी नहीं। चित्र पाठ की शोभा बढ़ाते, जी नहीं। चित्रों से पाठ्यपुस्तक आकर्षण बनती है, जी नहीं। चित्र अमूर्त संकल्पनाओं को समझने में सहायता करती है। जैसे अब हम यहाँ पर दो चित्र जब बनाते हैं, देखिए जो चित्र होता है, जैसे यहाँ पे दे दिया जाए दो चित्र में पांच अंतर ढूंढिए, तो बच्चा क्या करता है, जैसे वहां पे दो भालू बनाए तो देखता है भालू की आंख है, भालू की नाक है, भालू के कान है, भालू पे रंग कौन सा है। तो बच्चा क्या करता है, उन तथ्य को समझने का प्रयास करता है। कार्टून के माध्यम से बच्चा क्या करता है, प्रश्न समझने का क्या करता है। इसलिए यहाँ पर ए इसका राइट आंसर होगा। मैंने सीटेट का ट्रिक बताया था क्या, कि जिस प्रश्न का उत्तर नहीं पता हो आपको, जो प्रश्न का विकल्प सबसे बड़ा रहे उससे तुक्का मारिएगा, साठ परसेंट सही होगा। क्या अभी तक ये ट्रिक आपके काम आया? अगर आया तो लाइक ठोकिए तुरंत और वीडियो को सभी साथियों तक पहुंचाइए। मैं आगे बढ़ रहा हूं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपके बीच है, भाषा के अभिव्यक्ति कौशल क्या है? तो बताइए फटाफट कमेंट करके, भाषा के अभिव्यक्तात्मक कौशल क्या है? सभी लोग फटाफट कमेंट करिएगा, कमेंट करके दिए गए प्रश्न का जवाब दीजिएगा सभी लोग।
चलिए देखिए, आइए यहाँ पे इस प्रश्न का जानने का प्रयास करते हैं कि भाषा अभिव्यक्ति कौशल क्या होता है। सुनना और लिखना, सुनना और पढ़ना, ऐसा तो होगा नहीं। सुनना और बोलना, सुनना और बोलना। देखिए भाषा के अभिव्यक्तात्मक कौशल क्या है, मतलब अभिव्यक्त करने क्या है, कैसे हम अपनी बात आप तक पहुंचा रहे हैं। तो मैं दो तरह से पहुंचा रहा हूं। कैसे? जैसे मैंने लिखा राम, तो मैंने क्या किया, पहला लिखा आपको, क्या किया, लिखकर। दूसरा मैंने क्या किया, बोलकर। मैंने ये अगर आवाज दिया तो बोलकर। मैंने क्या किया, राम दो शब्दों में पहुंचाया। कैसे? पहले बोलकर फिर लिखकर। तो मैं अपनी अभिव्यक्ति आप तक कैसे पहुंचाया, मैंने पहले बोला फिर यहाँ पे डिस्प्ले पे लिखा, वो आपके डिस्प्ले पर दिख गया। तो मैंने कैसे आप तक पहुंचाया, दो तरह से। क्लियर हुआ कॉन्सेप्ट, समझ में आया? मैं बोला राम, मैं बोला श्याम, मैंने क्या कहा, श्याम। मैंने श्याम मुंह से बोला, मैंने श्याम मुंह से बोल दिया, आप तक पहुंच गया और श्याम लिख भी दिया। तो यहां पर दिए गए प्रश्न का जो अभिव्यक्त अभिव्यक्त करने की कौशल है वो दो तरीके से। कॉन्सेप्ट क्लियर? किसी कोई डाउट? कोई डाउट हो तो आप पूछ सकते हैं, ठीक है। मेरा उद्देश्य आपको सीटेट हर अच्छे अंकों से उत्तीर्ण कराना है। तीन विषय की शिक्षण शास्त्र है, एक विषय हमने ईवीएस पढ़ लिया, अब हम लोग हिंदी शिक्षण पढ़ रहे हैं। मैं आगे बढ़ रहा हूं अगले प्रश्न की तरफ। चलिए अगला प्रश्न आपके बीच है, E-Learning with Durgesh पर आपको दिख रहा होगा। ये classes E-Learning with Durgesh पर जौनपुर से संचालित की जाती है। जो साथी जौनपुर से होंगे जौनपुर जुड़ सकते हैं। ऑनलाइन क्लास के लिए यहाँ पे नंबर दिया गया, जुड़कर आप ऑनलाइन क्लास और व्हाट्सएप करके नोट्स भी प्राप्त कर सकते हैं, घर बैठे नोट्स मिल जाएगा। देखिए प्राथमिक स्तर पर कौन सा भाषा शिक्षण का उद्देश्य नहीं है, यहाँ पर नहीं है दिया है, तो जरा फटाफट कमेंट करें और आप जवाब दें कि नहीं है मतलब क्या हुआ। सभी लोग फटाफट कमेंट करें, नहीं है का मतलब क्या होगा। तीन है और एक नहीं है, तो बताइए क्या होगा मतलब। भैया मैं इसको जूम कर देता हूं थोड़ा सा। देखिए यहां पर कह रहा है कि ध्वनि संकेत चिन्हों का संबंध बनाना। तो भैया ध्वनि संकेत चिन्हों का संबंध वैसे कहते हैं, एक खड़ी पाही, ठीक है, फिर गोला, फिर ये, फिर ऊपर ऐसे, इस तरह से हम लोग क्या बनाते हैं, क। तो जब क बनाते हैं तो ध्वनि चिन्हों का संबंध बनाते हैं, तब तो जाकर हम क लिख पाते हैं। फिर क्या रहा है, वर्णमाला क्रम को कंठस्थ करना। तो भैया जब बचपन में बचपन में जब हम लोग को पढ़ाया जाता है तो उस समय हमें चित्र दिखाने के बाद इसे कंठस्थ कराने का, वर्णमाला का जो क्रम है उसे कंठस्थ कराने का प्रयास किया जाता है। आइए एक बार और पढ़ लें। विभिन्न संदर्भों में भाषा का प्रभावी प्रयोग करना, जैसे अलग अलग जगह खाली है, भरा है, राम स्कूल नहीं आया, मोहन स्कूल आया, करीम स्कूल आया नहीं आया, सुखदेव स्कूल आया। इस प्रकार हम क्या करते हैं, संदर्भों में भाषा शैली का प्रयोग करते हैं। स्पष्टता एवं आत्मविश्वास के साथ अपनी बात कहना। यहां पर अब विकल्प दो और तीन में कौन सा सही है?
तो यहां पर जितने लोगों ने इस प्रश्न का विकल्प सी बताया है उन सब के जवाब पूरी तरीके से सही हैं। माने वर्णमाला को कंठस्थ नहीं कराना है, उन्हें याद नहीं करवाना है। इस बात को आपको हमेशा याद रखना है कि बच्चों को क्या करना होगा, कंठस्थ नहीं कराना है, बच्चों को याद नहीं करवाना है, बच्चों को रटवाना नहीं है। इस बात का आपको सभी को ख्याल रखना है। मैं आगे बढ़ रहा हूं अगले प्रश्न की तरफ। मैं फास्ट कराऊंगा। देखिए एक बात मैं आपको पहले बता दूं, मैं सीटेट का प्रश्न करा रहा हूं। मैं एक बात यहाँ पे आपको स्पष्ट रूप से बताना चाहूंगा, सीटेट में प्रश्न कितना करते हैं ये मायने नहीं रखता, सीटेट के प्रश्न की व्याख्या मायने रखती है। जो मैं पढ़ा रहा हूं ये हूबहू आपके सीटेट में नहीं आएगा, लेकिन इसकी व्याख्या अगर आपको समझ में आ जाएगी, सीटेट आपको कोई पास होने से कोई माई कलाल नहीं रोक पाएगा। इसलिए E-Learning with Durgesh पर आप लोग व्याख्या ही पढ़ने के लिए आया करिए। प्रश्न तो बहुत सारे चैनल पढ़ाते हैं, प्रश्न से ज़्यादा मायने व्याख्या रखती है। यहाँ पर है उपचारात्मक शिक्षण की सफलता निर्भर करती है। सभी लोग फटाफट कमेंट करें और बताएं किस बात पर निर्भर करती है। जो लोग वीडियो को लाइव देख रहे हैं सभी लोग फटाफट कमेंट करेंगे, कमेंट करने के बाद जवाब देंगे। बहुत सारे लोग आएंगे जो वीडियो को लाइक करेंगे, तो जो ऐसे करते हैं ऐसा ही करते रह जाएं, लेकिन जितने लोग वीडियो को लाइक और शेयर किया है, भगवान करे वो जल्दी से सीटेट ही क्वालिफाई करे और अगली शिक्षक भर्ती में अपना एक सीट पक्का करे। देखिए यहाँ पर उपचारात्मक शिक्षा क्या है, शिक्षण की सामग्री पर, भाषािक नियमों का ज्ञान, ये तो गलत हो गया। समय अवधि पर यह भी नहीं होगा क्योंकि अवधि समय नहीं, क्योंकि टाइम टेबल लचीला होना चाहिए, ये भी सीटेट का पिछली बार का पूछा प्रश्न है। यहाँ पर कह रहा है समस्याओं के कारण की सही पहचान कर, माने समस्या, जैसे कि कोई बच्चा आपकी कक्षा में सवाल पूछने पर नहीं बता पाता, अब उसे मारिए मत, अब उसे जानने का प्रयास करिए क्यों। हो सकता है वो आपकी भाषा ना समझ पा रहा हो, हो सकता है वो बच्चा सुन कम पा रहा हो, हो सकता है बच्चा बोल ना पा रहा हो, हो सकता है बच्चा हिचक रहा हो, हो सकता है बच्चा डर रहा हो। उसका उपचारात्मक शिक्षण यही है कि हमें बच्चों की जो समस्या है उसका पहचान करना। ठीक, उपचारात्मक शिक्षा के कारणों की सही पहचान उपचारात्मक शिक्षण की सफलता पर निर्भर करती है। बालक के कहीं अशुद्ध उच्चारण कर रहा है, बालक अशुद्ध लिख रहा है, बालक बोल नहीं पा रहा है, तो इन सभी बातों को हमें क्या करना चाहिए, जानना चाहिए। ठीक, मैं आगे बढ़ रहा हूं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपके सामने है, आपको लाइव दिख रहा होगा। यहाँ पर कह रहा है कि भाषा कौशलों के संदर्भ में कौन सा कथन उचित है, माने कौन सा कथन सही है, माने तीन गलत है और एक सही है। तो जरा फटाफट कमेंट करिएगा, कमेंट करके आप लोग जवाब दीजिए। भैया जितने लोग वीडियो लाइव देख रहे हैं उतने लोग अगर आप शेयर कर देंगे, सभी के पास व्हाट्सएप के कम से कम दस ग्रुप से ज़्यादा होंगे, तो आप अपने सभी ग्रुप में शेयर कर दें, व्हाट्सएप के स्टेटस पे डाल दें, फेसबुक के टाइमलाइन पे डाल दें। इतना तो करिए, हम आपके लिए इतनी मेहनत करते हैं तो आप इतनी नहीं कर सकते। यकीनन आप सीटेट सफल होंगे। आपका भी साथ अगर मैं अपना बेस्ट दे रहा हूँ, अगर आप भी अपना बेस्ट देंगे, सफलता कोई रोक नहीं पाएगा। ठीक है, चलिए आइए इस प्रश्न को भी हम लोग देखते हैं। यहाँ पर क्या होगा, भाषा कौशल के संदर्भ में कह रहा है कि आइए उत्तर की तरफ चलते हैं।
कह रहा है कि भाषा कौशलों के विकास में अभ्यास की अपेक्षा भाषिक नियमों का ज्ञान जरूरी, गलत। देखिए यहाँ पे नियम की बात का, मैं इसीलिए व्याख्या करता हूँ शब्द की, यहाँ पर नियम की बात कर रहा है, मतलब ये विकल्प गलत। आगे बढ़ते हैं। विद्यालय में केवल पढ़ना लिखना कौशलों पर बल देना चाहिए, गलत। पढ़ने लिखने के अलावा गतिविधि भी करानी है। बच्चे केवल सुनना, बोलना, पढ़ना लिखना कौशल क्रम सही सीखते हैं। कह रहा है भाषा के चारों कौशल अंतर संबंधित हैं, बोलना, सुनना, पढ़ना, ये चारों अंतर संबंधित हैं। यश तिवारी जी आपका कमेंट में पढ़ पा रहा हूं, दिख रहा है, ठीक है। यहां पर क्या होगा, तो यहां पर दिए गए प्रश्न का उत्तर डी इसका राइट आंसर होगा। जितने लोगों ने प्रश्न का डी दिया है उन सभी का जवाब पूरी तरह से सही है। संध्या आ, संध्या जी आ, सर यहाँ और लोग वीडियो को देख रहे हैं, ठीक है। मैं आगे बढ़ रहा हूँ अगले प्रश्न की तरफ। जो साथी फेसबुक पे देख रहे हैं वीडियो को शेयर कर दें अपने सभी ग्रुपों में। अगला प्रश्न आपके सामने है। यहाँ पर एक प्रश्न आपको दिख रहा होगा, बहुत ही आसान प्रश्न है, हिंदी शिक्षण है। मैंने आपको बताया हम तीन विषय का शिक्षण आपको कराएंगे, लेकिन आज मुझे लग रहा है कि थोड़ा दिक्कत हो जाएगी और इसलिए मैं आज बीस ही प्रश्न करा पाऊंगा, हाँ, क्योंकि अगला क्लास साढ़े नौ बजे फिक्स टाइम है उसकी। एक बहुसांस्कृतिक कक्षा में आप एक भाषा शिक्षक के रूप में किस बात को अधिक महत्व देंगे? सभी लोग फटाफट कमेंट करें। आपके पास दस सेकेंड है प्रश्न का उत्तर बताने के लिए, उसके बाद मैं इसकी व्याख्या करना शुरू करूंगा। सभी लोग फटाफट कमेंट करें, जो लोग वीडियो को लाइव देख रहे हैं सभी लोग, जी हाँ बताइए सभी लोग, जो लोग रुपेश कुमार, बागी, मानी, मीनाक्षी, संध्या, इंद्रकला, साजिद, सभी लोग फटाफट, रुपेश, सभी लोग फटाफट कमेंट करें। प्रियंका, वीरेंद्र, निर्मल, दीपिका, रीत, एकता माथुर जी, यश तिवारी, अनुराग यादव, कंचन, राज गुप्ता, शबनम खातून जी, पूर्णिमा, प्रदीप, कंचन, बिमल, बिमल जी काफ़ी लगातार क्लास देखते हैं, हेमा, अमरेश, निर्मल, चलिए शबनम, चलिए सब बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। आ, मैं आगे बढ़ रहा हूँ अगले प्रश्न की तरफ। मैं प्रश्न थोड़ा सा ज़्यादा खींची कराना, बहुत सारे इतने लोग लाइव देख रहे हैं, मैं नाम ही भूल जा रहा हूँ सबके। चलिए यहाँ पे सोनी जी, चलिए देखते खुशबू, अमन, गीता, आकाश, बिमल, चलिए विनय सक्सेना जी। देखिए बच्चों को भाषा प्रयोग से अधिक अधिक अवसर देना, एक बात याद रखिएगा कि जैसे जो बच्चे हैं अगर उन्हें ज़्यादा ज़्यादा अवसर देना, वो बोल कर सुनाए, गा कर सुनाए, हंस कर सुनाए, उन्हें बोलने देना है। जैसे मैं कहता हूं प्रश्न का जवाब कमेंट करके दे, मैं बार बार क्यों कहता हूं कमेंट करिए, बोलिए, अपनी अभिव्यक्ति रखिए। यार यहाँ गलत होगा, परीक्षा में गलत थोड़ी ना होगा, यहाँ आप गलती करेंगे क्या मैं आपको गोली मार दूंगा? नहीं ना मारूंगा। तो ये बात आप जानते रहिएगा सभी लोग, क्योंकि आपको अभिव्यक्त होनी चाहिए, भाषा प्रयोग के अधिक से अधिक अवसर दे। इसीलिए यहाँ पर बच्चों को बोल कर, हंस कर, गा कर, नाटक कर कर, किसी भी तरह चित्र दिखाकर उनको क्या करना चाहिए, भाषा प्रयोग से अधिक से अधिक मौका देना चाहिए। स्वयं शुद्ध भाषा लिखें। देखिए शुद्ध की प्रयोग नहीं, थार्नडाइक का नियम कहता है बच्चे गलती करके सीखते हैं। आप यहाँ गलती करिए लेकिन परीक्षा हॉल में गलती मत करिएगा। फिर कह रहा है बच्चों को व्याकरण, जी नहीं, व्याकरण नहीं सिखाना है, उसे तो बस बोलना सिखाना है, बच्चों को भाषा सिखाना है, व्याकरण तो बाद में सीखेगा बच्चा। फिर कह रहे हैं पाठ्य पुस्तक के प्रत्येक पाठ को भली बात, यार नहीं यार, हमें परीक्षा का दायरा नहीं बनाना है, याद नहीं करवाना है, हमें क्या करना है, पाठ्य पुस्तक से दूर ले जाना है। ये मैंने पेड क्लास में पढ़ाया, मैंने साथ ही वीडियो में पूरा लेक्चर ही खत्म कर दिया पेड क्लास में। तो इसका उत्तर क्या होगा? ए जितने लोगों ने बताया है उन सभी के जवाब पूरी तरीके से सही हैं। मैं आगे बढ़ रहा हूं अगले प्रश्न की तरफ। इसके बाद गणित शिक्षण भी है। देखिए अगला प्रश्न आपके बीच है कि हिंदी की कक्षा में प्रायः हिंदीतर भाषी बच्चे हिंदी सीखने में अनेक कठिनाइयों का सामना। जैसे हिंदी की जो कक्षा होती है उसमें बहुत सारे ऐसे बच्चे होते हैं जिन्हें हिंदी भाषा सीखने में बहुत ही कठिनाई होती है। क्यों होती है? जल्दी से आप लोग कमेंट करके बताएं, फटाफट कमेंट करें ताकि हम लोग तेजी से आगे बढ़ सके। बताइए सभी लोग। मुझे लग रहा है एक प्रश्न ऊपर चला गया, क्या छूट गया? चलिए मैं देख लेता हूं, फटाफट कमेंट करिए जो लोग लाइव देख रहे हैं। भैया गलत हो जाएगा लेकिन आपको परीक्षा हॉल में गलती नहीं करना, यहां गलतियां करिए, यहां जवाब दीजिए, अभिव्यक्ति है आपकी। मुझे बार बार क्यों कहना पड़ता है? आप मत शेयर करिए, मत लाइक करिए, लेकिन अपने कैरियर से मत खेलिए, क्योंकि सरकारी नौकरी उतनी आसान नहीं है, आपको मेहनत करना पड़ेगा। सभी लोग, आकाश अक्षय गुप्ता जी, चलिए सॉरी अक्षय जी, ऐसा नहीं दुश्मनी नहीं हो, आपको ऊपर चला जाता है इतना जल्दी। देखिए आइए मैं इसकी व्याख्या करता हूँ। देखिए यहाँ पर क्या होगा, हिंदी भाषा बहुत कठिन है, जी नहीं, हिंदी भाषा सीखने की रुचि, अरे ये कौन सी बात है, यहाँ पे कठिन कुछ नहीं है, आप टीचर बनने जा रहे हैं, बच्चों को सिखाने जा रहे हैं। कह रहा है वे मन लगा के हिंदी नहीं, जी नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। प्रायः हिंदी और उनकी मातृभाषा अंतर होती है, क्योंकि क्या होती है, जैसे हमारी मातृभाषा होती है वो क्या होती है, हिंदी थोड़ी सी अलग होती है, इसलिए यहाँ पर उनको कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। इसलिए जितने लोगों ने ये जवाब दिया है उन सभी का ए राइट आंसर है, मतलब ए वाले सही जवाब हैं। बाकी मेहनत करते रहिए, आप अपना बेस्ट देते रहिए, आप अपने फील्ड के हीरो जरूर बनेंगे। यहाँ पर शायद मुझे लग रहा है एक प्रश्न छूट गया था, क्या एक प्रश्न यहाँ पे छूट गया था जल्दबाजी में शायद, हाँ यहाँ पे एक प्रश्न छूट गया था ना। चलिए मैं जल्दीबाजी में एक प्रश्न ऊपर चला गया था। तो यहाँ पर देखिए, एक बहुसांस्कृतिक कक्षा में आप एक भाषा शिक्षक के रूप में किस बात को अधिक महत्व देंगे? जितने लोग लाइव हैं सभी कमेंट करके बताएंगे, कोई भी ऐसा नहीं है जो इसका उत्तर ना दे। दस क्वेश्चन इसलिए नंबर नहीं पड़ा। खुशबू भट्ट जी बहुत बहुत धन्यवाद आपका, ये बड़कपन है। तो जितने लोग हैं केवल दस लोगों को प्रतिदिन कक्षा में जोड़े, दस लोग को प्रतिदिन कक्षा में जोड़े E-Learning with Durgesh में। दस लोग को वीडियो को शेयर करें और बताएं, इसकी पीडीएफ आज से आपको मिलना शुरू हो जाएगी E-Learning with Durgesh पर। लाइक कर दीजिए मालिक, पैसा वैसा नहीं कटेगा आपका।
ठीक है, शेयर कर दीजिए, पैसा नहीं कटेगा। जैसे आप टीचर होंगे ना, आप मेहनत करेंगे, आप भी सोचेंगे आपकी चीज़ें लोगों तक पहुंचे, वही मैं भी सोचता हूँ। ठीक है, आइए चलिए यहाँ पे देखते हैं। स्वयं शुद्ध भाषा का प्रयोग करना। अच्छा ये मैंने पढ़ा दिया था, सॉरी ये बात मैंने पढ़ा दिया था, सॉरी ये मैंने पढ़ा दिया था। चलिए आगे चलते हैं। बोलने कौशल से महत्वपूर्ण है, बताइए फटाफट। अच्छा ये हो चुका था, सॉरी मुझे लगा नहीं हुआ है क्या। चलिए यहाँ पर क्या होगा, बोलने के कौशल से महत्वपूर्ण क्या है, फटाफट कमेंट करिए सभी लोग जो लाइव हैं। देखिए बोलना कौशल से क्या महत्वपूर्ण है, जल्दी बताइए। इसके बाद हम लोग तुरंत गणित शिक्षण पढ़ेंगे। जी हाँ, गणित शिक्षण इसके बाद पढ़ेंगे। जितने लोगों ने शेयर किया उन सभी को मेरी तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करो सीटेट अच्छे अंकों से पास हो और साथ ही साथ एक अध्यापक जल्दी से बने। जितने लोग लाइक किया, भगवान करो ऐसे करते रहे जैसे आज कर रहे हैं, उनका बुद्धि ऐसे ही भगवान बनाए रहे। देखिए बोलने का जो कौशल है ना, ये क्या होता है याद रखिएगा। आलंकारिक भाषा का प्रयोग करना ये अपर प्राइमरी की बात है, प्राइमरी में नहीं। बच्चे कब पढ़ते हैं? जब अलंकार पढ़ते हैं। काव्य की शोभा हमें नहीं बढ़ानी है। यहाँ पर स्पष्ट शुद्ध उच्चारण ये नहीं है, बच्चा गलत बोले लेकिन बोले, बच्चा क्या हो बोले लेकिन गलत ही सही, उसकी अभिव्यक्ति होनी चाहिए कक्षा में। कह रहा है मधुर वाणी, जरूरी नहीं है सबकी मधुर वाणी हो, किसी की कड़क वाणी भी होती है, क्या उसको नहीं पढ़ाएंगे आप? उस बच्चे को भी तो पढ़ाएंगे। हाँ, संदर्भ एवं स्थिति के अनुसार अपनी बात कह सकना, बच्चे अपना बात रख सके। जैसे आप अपनी बात रख रहे हैं, आप गलत या सही चीजें बता रहे हैं, तो इसका मतलब है कि आप चीजों को सीख पा रहे हैं, आप लगातार मेहनत कर रहे हैं। जूनियर एस एस टी class एक तारीख से E-Learning with Durgesh से स्टार्ट होगी। सभी की जो टेलीग्राम पे लिंक मिलेगी, सभी लोग डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम होगा, टेलीग्राम पे जुड़िएगा या durgeshsir सर्च करके E-Learning with Durgesh पे क्लास खत्म होने के बाद पी डी एफ भी आपको टेलीग्राम पे मिलेगी। अब durgeshsir सर्च करके टेलीग्राम पे जरूर जुड़िएगा। जो भी साथी हैं, डेली नोटिफिकेशन चाहिए तब, डेली क्लास में सभी चीजें पढ़नी तब, junior science, junior art, junior C D P, junior की हिंदी, जूनियर का शिक्षण, प्राइमरी शिक्षण, प्राइमरी की C D P, primary math, primary भी, सभी चीजें। मैं आगे बढ़ रहा हूं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपके बीच है, एकदम हलुआ वाला प्रश्न है। यकीन मानिए सीटेट पास करना बहुत आसान है अगर राइट डायरेक्शन में मेहनत किया जाए तो। यहाँ पे प्रश्न है कि एक समावेशी कक्षा में कौन सा कथन भाषा शिक्षण के सिद्धांतों के प्रतिकूल है? प्रतिकूल है भैया, तो जल्दी से फटाफट कमेंट करिए। समावेशी शिक्षा माने सबको शिक्षा देना है, माने सभी बच्चे, सभी बच्चे क्या है भैया, उनको बोलने का मौका देना है। बच्चों आपकी कक्षा में बोल सके इस बात का आपको ख्याल करना है। मतलब चाहे मैं समावेशी को भी मैं पढ़ा दूंगा, मैं समझा दूंगा अच्छी तरीके से। बताइए सभी लोग फटाफट करके। चलिए देखिए यहाँ पे मैं आपको स्पष्ट रूप से बताऊंगा एकदम बढ़िया से। प्रिंट समृद्धि भाषा सीखने में सहायक होता है। अगर प्रिंट समृद्धि माहौल होगा तो जो बच्चे दृष्टिबाधित होंगे वो बेचारे कैसे सीखेंगे, वो बच्चे नहीं ना सीख पाएंगे। इसका मतलब चौथा तो गलत ना हुआ। तो आप देखते हैं भाषा परिवेश में रहकर अर्जित की जाती है। भैया जो भाषा है वो परिवेश में रहकर, ये तो सही बात है, लेकिन कह रहा है कि भाषा शिक्षण के सिद्धांतों के प्रतिकूल समावेशी शिक्षा की बात हो रही है यहाँ पे, इसलिए ये सही होते हुए भी गलत है।
अब कह रहा है कि व्याकरण के नियम, तो भैया जहां पे नियम की बात कर दे वो तो पहले ने गलत हो गया। मैंने एक बात कहा था, जिस प्रश्न का उत्तर नहीं आए जिसका सबसे बड़ा विकल्प होता है वही सही होता है। तो यहाँ पर क्या हुआ, बच्चे परिवेश से प्राप्त भाषा को ग्रहण करते हुए भाषा के प्रयोग का नियम खुद से बना लेते हैं। बच्चे नियम कैसे बनाते हैं? खुद से बनाते हैं। अच्छा ये बताइए, जैसे बच्चा है स्कूल गया, मान लीजिए वो स्कूल पहुंचा, जैसे बच्चा स्कूल पहुंचता है क्या होता है, छुट्टी हुई और छुट्टी होने के बाद घर की तरफ निकला और बारिश होने लगती है, तो बच्चा क्या करता है, अपने सर पर बैग रख लेता है। क्या उसको कभी पढ़ाया गया होता है कि बारिश होगी सर पे बैग रख लेना? अगर तेज से आंधी चलती है तो बच्चा क्या करता है, बच्चा क्या करेगा, वो आंख के सामने हाथ लगा लेता है। तो ये सभी क्या है, ये बच्चा जैसे यहाँ परिवेश से प्राप्त ज्ञान को ग्रहण करता है, फिर भाषा प्रयोग के लिए नियम स्वयं बना लेता है। ये क्या करता है, अपने लिए स्वयं नियम बनाता है और एक समावेशी शिक्षा प्रणाली में स्कूल विद्यालय के अन्य बच्चों के समान बनाता है जिन्हें उन्हें अधिक समाहित किया जा सके। ठीक है, क्लियर हुआ? मैं आगे बढ़ रहा हूं, चलते हैं, मैं आगे बढ़ रहा हूं अगले प्रश्न की तरफ। चलिए यहां पे एक प्रश्न और है, कहानी सुनने से, कहानी सुनाने से क्या होता है? बताइए, दस सेकंड आप लोग के पास है, देखते हैं कौन इसका उत्तर बताता है। मैंने एक बताया कि ब्लूप्रिंट तब सही होता जब समावेशी नहीं होता। समावेशी का मतलब क्या होता है, जैसे इसके ऊपर वाले प्रश्न का मैं व्याख्या थोड़ा सा कर दूं। जैसे यहाँ पे है बच्चे, चालीस बच्चा भी कक्षा में, कोई दृष्टिवादी है, कोई पैर से विकलांग है, कोई कान से कम सुनता है, कोई पढ़ने में तेज है, कोई विशिष्ट बालक है। तो इन सभी बालकों को ब्लूप्रिंट से नहीं ना पढ़ाया जा सकता, ब्लूप्रिंट से नहीं ना सिखाया जा सकता। अब आइए, कहानी सुनाने से क्या होता है। मैंने एक तरीका बताया, जिस प्रश्न का उत्तर नया है जो बड़ा वाला हुआ सही होता है। अब देखिएगा कितनी मेरी बातें सही हैं, सभी लोग ये आजमाइएगा और आप CTET के जब बाहर आएंगे परीक्षा देकर यकीन मानेंगे कि वास्तव में E-Learning with Durgesh क्यों बेस्ट है। देखिए, बच्चे अनुशासित रहते हैं। याद रखिएगा एन सी एफ दो हज़ार पाँच ये कहता है कि बच्चों को अनुशासित नहीं रखना है। बच्चे कक्षा में शांत होकर बैठे। एन सी एफ दो हज़ार पाँच में कहता है कि जीवंत कक्षा होनी चाहिए, आपकी कक्षा में शोर होना चाहिए। अगर आपकी कक्षा में शोर नहीं है तो जीवंत कक्षा नहीं बने, ये भी गलत। फिर कह रहा है बच्चे प्रसन्न होते हैं, हाँ प्रसन्न तो होते हैं। आगे बढ़ते हैं, बच्चे का कल्पना शक्ति का विकास। जैसे कह दिया एक समय की बात है, एक राजा जंगल की तरफ जा रहा था और जब वो जा रहा था तो धीरे धीरे उसके सैनिक भी साथ थे। अचानक बादल घिरना शुरू हुआ, तेज बारिश होना शुरू हुआ, अंधेरा छाने लगा, सैनिक उसके भागने लगे। अब बच्चे क्या होगा, बच्चों के दिमाग में बातें चलने लगी, राजा अकेला जा रहा होगा, सैनिक भाग गए, बारिश हो रही है, तो बालक चिंता करेंगे। अब वो सोचेंगे कहानी आगे क्या होगा। बच्चे उस कहानी में डूब जाते हैं। फिर वो कहानी जब सही होती है अपने आप में क्या होता है, उनका आत्मबल होता है, वो आत्म प्रेरित होते हैं, क्योंकि बच्चे कहानी में अपने किरदार को महसूस करते हैं। अब वो क्या होगा, बच्चे बड़े ध्यान से कहानी सुनते हैं और उनकी चिंतन शक्ति का भी विकास होता है। इसलिए हमने देखा कि बच्चे क्या होंगे, अब राती जब बारिश होके राजा पेड़ के नीचे पहुंचा और वो पेड़ के नीचे जैसे ही पहुंचा तैसे ही तेज दहाड़ करते हुए शेर की आवाज सुनाई दी। राजा धीरे धीरे दुबकने लगा, राजा डरने लगा, वह पेड़ पर चढ़ने का प्रयास करने लगा। शेर और नजदीक आया, अचानक बिजली कड़की, राजा शेर के सामने था। अब क्या होगा? जब राजा शेर के सामने पहुंचा तो राजा की सिट्टी पिट्टी गुम। राजा ने तुरंत तलवार निकाली, शेर राजा के ऊपर झुका। अब बच्चे एकदम सुन, अब बच्चों से पूछिए अब क्या होगा, बच्चे एकदम ध्यान से सुनेंगे और क्या होगा, अब बच्चे क्या होंगे, अब नींद से जगेंगे, कहेंगे सर सर अब तो राजा क्या करेगा, तलवार भोंक दे। कोई कहेगा सर भाग जाना चाहिए। तो बच्चे उस कहानी में क्या करेंगे, आत्मसात होंगे, उनके चिंतन शक्ति का विकास होगा। इसलिए इस प्रश्न का जो सबसे उपयुक्त विकल्प होगा वह ए इसका राइट आंसर होगा। हम लोगों ने भी बचपन में यही किया है, ठीक है। तो इसलिए इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा, ए इसका राइट आंसर होगा। अब हम लोग जल्दी से गणित शिक्षण पढ़ेंगे कि मेरी अगली क्लास है तो वह क्लास मुझे लगता है छूट जाएगी, ठीक है। इसलिए मैं गणित शिक्षण थोड़ा सा आ, मैं पढ़ाना तो चाह रहा था, लेकिन आज एक क्लास है तो आप लोग शेयर कर दीजिए। अगर आपको लग रही क्लास में ठीक ठाक पढ़ाता हूँ तो वीडियो को शेयर जरूर करिएगा, ठीक है। इसके बाद आपकी गणित शिक्षण की क्लास है, जैसा कि आप लोग को दिख पा रहा है। और आप सभी साथी, क्योंकि मैंने आपको पहले वादा किया था मैं दस दस प्रश्न सभी से कराऊंगा, लेकिन मेरी अगली साढ़े नौ बजे की क्लास है, तो मैं आज आपसे माफ़ी चाहता हूँ। कल की क्लास में मैं गणित सीरीज जो है, मैथमेटिक्स जो है, वो भी मैं उसमें जोड़ लूँगा और उस सीरीज को मैं आगे बढ़ाऊँगा। तो <clears throat> जो साथी लर्निंग विद दुर्गेश पे लाइव जुड़े हुए हैं, सभी से मेरा निवेदन है वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके आप शेयर कर दें। और कल से क्लास जी क्लास जो है साढ़े छः बजे चलेगी, छः बजकर तीस मिनट पे लाइव चलेगी, जहाँ पे तीन विषय की शिक्षण चलेगी, एक ई वी एस की चलेगी, ठीक है, फिर उसके बाद हिंदी शिक्षण चलेगी, सभी ncert पर होंगे हिंदी, उसके बाद उसके बाद मैथ मैथ सभी पेडागॉगी होगी तीनों की। उसके बाद आ, ये साढ़े छः से सात डेढ़ घंटे क्लास चलेगी। उसके बाद साढ़े आठ बजे से आपकी सी डी पी चलेगी, साढ़े आठ बजे से क्या चलेगी, सी डी पी स्पेशल चलेगी प्राइमरी और अपर प्राइमरी के लिए, ठीक है। ये क्लासेस साढ़े नौ बजे जी एस की समान अध्ययन की जो सीरीज चलती है वो चलेगी। और दोपहर में दोपहर में आपकी जल्द ही साइंस और आर्ट की दोनों क्लासेस जूनियर की चलेगी, वो भी एक तारीख से, ठीक है। सभी लोग वीडियो को सभी साथियों तक पहुंचा दीजिएगा। और ऑनलाइन क्लास ज्वाइन करने के लिए यहाँ पे एक नंबर दिया जा रहा है six three zero six three double four three six seven पर क्लास ज्वाइन कर सकते हैं। साथ ही साथ टेलीग्राम पे इसकी पी डी एफ आपको आगे आगे भी ncert की जो पी डी एफ है वो हमारे टेलीग्राम पे मिलेगी, ठीक है। तो टेलीग्राम पे आप लोग durgeshsir सर्च करिएगा बिना स्पेस के, E-Learning with Durgesh पे जुड़िएगा, ठीक है। जैसे डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक होगी वहां से जुड़ सकते हैं। Facebook page E learning with Durgesh, Instagram user है e learning with Durgesh, Twitter e learning with Durgesh, ठीक है। और कल से थोड़ी लंबी क्लास, क्योंकि देखिए सबसे बड़ी सीटेट में व्याख्या होती है, जितना बेहतर आप व्याख्या करेंगे उतनी बेहतर आपकी क्लास होगी। तो मेरी आपसे निवेदन है कि आप सभी लोग वीडियो को शेयर कर दें। साढ़े नौ बजे महात्मा गांधी सीरीज आज चल रही है, महात्मा गांधी साढ़े नौ बजे पढ़ना ना भूलिएगा। आज पार्ट थ्री है महात्मा गांधी में, और आधुनिक भारत के इतिहास की सीरीज चल रही है जो प्रतिदिन रात साढ़े नौ बजे E-Learning with Durgesh पर लाइव चलती है। तो जो साथी शिक्षक बनना चाहते हैं, अपर प्राइमरी और प्राइमरी का सुपर टेट पास करना चाहते हैं, वो आ सकते हैं साढ़े नौ बजे। कुछ मिनट के बाद E-Learning with Durgesh पर अगली क्लास शुरू होगी। प्राइमरी संस्कृत क्लास अभी मैं टाइम सेट कर रहा हूँ क्योंकि इसी बीच टैली नहीं हो पा रही है, वो सब क्लासेज मॉर्निंग में करेंगे हम, ठीक है। तो बहुत बहुत धन्यवाद आपको, वीडियो को शेयर जरूर करिएगा कि एक घंटे से क्लास चल रही थी। बहुत बहुत धन्यवाद, बेस्ट ऑफ लक, जय हिंद, जय भारत। एक बार प्रेम से बताइए क्लास कैसी चली। अगर आपको बेहतर लगी है तो आपसे एक ही निवेदन है कि वीडियो को जरूर सभी साथियों को पहुंचाइएगा, स्टेटस डालिएगा, डेली स्टेटस में लगा दीजिएगा, वीडियो को शेयर करिएगा, लेकिन लोगों तक जरूर पहुंचेगा। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का, बेस्ट ऑफ लक, जय हिंद, जय भारत। भगवान करे आप सभी लोग सीटेट क्वालिफाई हों और जल्दी से सहायक अध्यापक बने। चलिए बाय बाय, चलते हैं हम क्योंकि अगली क्लास नहीं तो लेट हो जाएगी।